तो Chapter1 की हमने शुरुआत की थी, ये रहा इसका ओवरव्यू। पांच टॉपिक थे कुल मिला के इसमें। तो Chapter1 का नाम था हमारा इंट्रोडक्शन टू स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट। तो फटाफट से बेटा चैट में चले आओ और बाकी बच्चों को भी बता दो आपकी क्लास शुरू हो चुकी है। तो चैप्टर के ओवरव्यू में देखें बेटा, सबसे पहला टॉपिक है इंट्रोडक्शन टू स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट। पांच टॉपिक पढ़े थे हमने, meaning and nature of strategic management पहला, कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रैटेजी दूसरा, स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट तीसरा जिसके अंतर्गत पढ़ी हमने इंपॉर्टेंस और लिमिटेशन, स्ट्रैटेजिक इंटेंट चौथा, स्ट्रैटेजिक लेवल पांचवा। तीन प्रकार के स्ट्रैटेजिक लेवल थे, कॉर्पोरेट, बिजनेस और फंक्शनल, जिसे हमने टॉप, मिडिल और लो कहा था। तो बेटा जी मेरे को कहते हुए कोई भी बेटा अतिशयोक्ति नहीं हो रही है कि आपको ये अच्छे से याद है। तो जरा मुझे बता दें चैट बॉक्स में कि आपको याद है या नहीं है, है ना। खुली आंखों से इसको याद कर लो। Introduction to strategic management chapter का नाम है, meaning and nature of strategic management, concept of strategy, strategic management importance limitation, strategic intent, strategic level तीन, कॉर्पोरेट, बिजनेस एंड फंक्शनल। याद है, याद है, याद है, बहुत अच्छी बात, ठीक है। फिर डिटेल में अपन ने इनको डिस्कस किया था, आपको पता होगा। सबसे पहले मीनिंग एंड नेचर को किया था, मैनेजमेंट के बारे में बात की थी, उसके फंक्शंस के बारे में बात की थी। उसके बाद कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रेटेजी में हमने strategy, game plan, long range blueprint, इसको डिस्कस किया था। ये कॉन्शियसली और फ्लेक्सिबली डिजाइन होती है, इंटीग्रेटेड फ्रेमवर्क मौजूद करती है। स्ट्रेटजी कोई strategy is no substitute for sound, alert and responsible management, और न ही ये कभी परफेक्ट, फ्लॉलेस और ऑप्टिमल हो सकती है। Good afternoon, good afternoon. Anjali कह रही है हमारे को तो याद है, बहुत अच्छी बात है बेटा, याद होना ही चाहिए Batra Sir की क्लास में आप। उसके बाद तीन लेवल हमने डिस्कस किए थे, corporate, divisional, functional, top, middle and low. उसके बाद हमने डिस्कस किया था स्ट्रेटजी पार्टली प्रोएक्टिव है, पार्टली रिएक्टिव है। पार्टली प्रोएक्टिव का मतलब होता है प्लान्ड स्ट्रेटजी, सोच समझ के बनाई हुई, और रिएक्टिव का मतलब होता है सिचुएशन के अनुसार कुछ उसमें अडॉप्शन किया जाए। तो हमें मार्केट में अनसर्टनिटी और मार्केट की पोजीशन को देखते हुए कुछ पोर्शन को छोड़ना पड़ता है, जिसे abandoned portion of the strategy कहते हैं। कुछ नई चीजें अपनानी करती है जिसको अपन रिएक्टिव या अडॉप्टिव स्ट्रेटजी कहते हैं। तो प्री प्लान्ड स्ट्रेटजी का एक पोर्शन प्रोएक्टिव प्लस अडॉप्टिव मिलकर एक्चुअल स्ट्रेटजी बनती है, जो कि हमने डायग्राम में भी दिखाया था, है ना। अबंडन वाला फीचर छोड़ दो, प्रोएक्टिव वाला पोर्शन ए हो गया और दूसरा पोर्शन हमारे पास में बी हो गया, दोनों मिलके एक्चुअल स्ट्रेटजी बना रहे हैं ए बी। तो स्ट्रेटजी हो गई partly proactive partly reactive. Strategy deliberately बनाई जाती है सोच समझकर, और फिर सिचुएशन के अकॉर्डिंगली उसमें चेंजेस किए जाते हैं। तो इसको हम कह सकते हैं it is a blend of two things, या हम कह सकते हैं it is a stitching of proactive and reactive plan. ठीक है, कॉम्प्लेक्सिटी और अनसर्टेनिटी को रिड्यूस करने के लिए कैचअप वाला एग्जाम्पल हमने दिया था। फिर इंपॉर्टेंस एंड लिमिटेशन की बात हुई थी, है ना। दो फोल्ड है स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का पर्पस। पहला, हमें कॉम्पिटिटिव एडवांटेज क्रिएट करनी है, और दूसरा, कंपनी को सक्सेसफुली इन्वायरमेंट में होने वाले चेंजेस के अनुसार तैयार करना है। उसके बाद हमने इंपॉर्टेंस में बात की थी बेनिफिट्स की। बेनिफिट्स क्या थे हमारे? पहला बेनिफिट था ये आपको डायरेक्शन प्रोवाइड करता है कि आप आगे कैसे बढ़ेंगे। दूसरा, ये आपको प्रोएक्टिव बनाता है रादर देन रिएक्टिव। ये एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है जिसमें सारे मेजर डिसीजन लिए जाते हैं। ये आपको फेस फॉर द फ्यूचर तैयार करता है, आपका पाथ फाइंडर बनता है। ये कॉर्पोरेट डिफेंस मैकेनिज्म तैयार करता है ताकि आप अपनी मिस्टेक्स और पिटफॉल को अवॉइड कर सकें। ये लॉन्गेटिविटी ऑफ बिजनेस जो है वो बनाता है ताकि डायनामिक एनवायरनमेंट में हम टिके रह सकें। और सातवां था स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट जो है आपको कोर कॉम्पिटेंस डेवलप करता है ताकि आपकी सर्वाइवल और ग्रोथ हो सके। इसको हमने डायग्राम के तौर पे भी देखा था, major benefit of strategic management. बात आ रही है सबको समझ में? तो मेरे ख्याल से everything is loud and clear to all of you. उसके बाद हमने लिमिटेशन डिस्कस की थी। लिमिटेशन चार थी हमारी। पहला, इन्वायरमेंट हाईली कॉम्प्लेक्स और टर्बुलेंट होता है, इसलिए उसको समझना मुश्किल होता है। दूसरी बात, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, सब काम को करने में समय लगता है और कई बार उतना समय नहीं होता कि हम स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का उपयोग करते हुए कंपनी के लिए कुछ बेटर सोच सकें। तीसरा है, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस के साथ कॉस्टली भी है, क्योंकि टाइम कंज्यूम करता है तो पैसा तो लगेगा ही, हमारा कॉस्टली हो जाएगा ये। उसके बाद चौथा, हमें कई बार अपने कॉम्पिटिटर के रेस्पॉन्सेज को समझने में दिक्कत आती है कि वो कैसे रेस्पॉन्ड करेगा। तो चार तरीके की चीजें हो गई। पहला हो गया environment highly complex and turbulent, दूसरा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस, तीसरा कॉस्टली प्रोसेस, और चौथा हमें उसके, हमें उसके कॉम्पिटिटर के रेस्पॉन्सेज को समझने में दिक्कत होती है। तो इन चार लिमिटेशंस को हमने इस तरीके से देखा था, complex and turbulent, time consuming, costly and difficult to estimate competitors response. ठीक है, उसके बाद हमने स्ट्रेटेजिक इंटेंट में चार चीजें डिस्कस की थी, vision, long range blueprint, mission, how to do it, goals and objective, open ended और क्लोज एंडेड एट्रीब्यूट। चार चीजें हमने देखी थी इसके बारे में। तो स्ट्रेटेजिक इंटेंट एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है जो आपकी प्री डिटरमाइंड डायरेक्शन के तहत चल के आपको रिजल्ट ओरिएंटेड चीज़ों को अचीव करने में मदद करता है। इंटेंट की शुरुआत होती है जब हम पहले विजन बनाते हैं, फिर मिशन बनाते हैं, उसके बाद गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव अचीव किया करते हैं। विजन एक ब्लूप्रिंट है जो कंपनी के फ्यूचर की तरफ आपको ले जाता है, कंपनी कहाँ लैंड करना चाहती है, ये हमेशा फ्यूचरिस्टिक हुआ करता है। मिशन स्टेटमेंट होता है वो रास्ता बताओ, पाथ बताओ जिससे चलकर हम अपने विजन को प्राप्त करेंगे। It is the purpose of the firm.
उसके बाद गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव थे, ये बेसिस ऑफ द मेजरमेंट है, ये एंड रिजल्ट है जो हमें अचीव करने होते हैं, ये टाइम बेस्ड भी हुआ करते हैं। स्ट्रेटेजिक इंटेंट जो है आपके पर्पस को बताया करता है। उसके बाद हमने वैल्यू सिस्टम की बात की थी। वैल्यू सिस्टम आपका एक डीप रूटेड, डीप रूटेड कल्चर है जो कि काम करने में जो ऑफिसर्स होते हैं, हमारे एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, उनके ideology, philosophy, working style over a period of time जो उन्होंने तौर तरीके डेवलप किए हैं उनसे आया करता है। जैसे पढ़ाते हुए हमने एग्जांपल दिया था, वॉलमार्ट का वैल्यू सिस्टम है कि वो कस्टमर ओरिएंटेशन के बारे में ज़्यादा सोचते हैं, हर चीज़ कस्टमर को सोच के की जाती है, इसलिए कस्टमर फर्स्ट उनके लिए है। हमने बताया था आपको माइक्रोसॉफ्ट का वैल्यू सिस्टम है कि वो लंबे लॉन्ग वर्किंग आवर्स में काम करते हैं, ऐसा बिल गेट्स अपने ओरिएंटेशन क्लास में बच्चों को कहता है। Batra Sir का वैल्यू सिस्टम है कि जो भी बच्चा हमारी क्लास में पढ़ रहा है इस सब्जेक्ट में उसके 50 में से 40 प्लस आने की गुंजाइश बनानी है और उसी हिसाब से हम बार बार क्यूमुलेटिव रिवीजन भी करते हैं और आपको चीज़ें याद भी कराते चले जाते हैं। वैल्यू सिस्टम के बारे में हमने डायग्राम भी समझा था। स्ट्रेटेजिक इंटेंट से शुरुआत होती है, पहले विजन बनता है, फिर मिशन बनता है, फिर गोल्स और ऑब्जेक्टिव बना करते हैं। ये वैल्यू सिस्टम का पार्ट है। विजन को डिटेल में डिस्कस किया था। विजन आपको इल्यूमिनेट करता है, आप कहाँ जा रहे हैं, क्या पता करेंगे, क्या प्राप्त करेंगे, ये आपकी कंपनी की डायरेक्शन को सेट करता है कि आप कौन सा प्रोडक्ट, कौन सा कस्टमर, कौन सा मार्केट, कौन सी टेक्नोलॉजी का उपयोग करने जा रहे हैं। जैसे हेनरी फोर्ड का विजन था हर अमेरिकी गैरेज में कार आनी चाहिए, तो आई। एच डी एफ सी का विजन है वर्ल्ड क्लास इंडियन बैंक बनना, और ये बताता है हम कहाँ कौन सी डायरेक्शन में जा रहे हैं। एल आई सी का है लार्जेस्ट इंश्योरेंस कंपनी बनना। एप्पल का है उसके टिम कुक सी ई ओ द्वारा हम बिलीव करते हैं कि हम दुनिया में सबसे बेस्ट प्रोडक्ट टेक्नोलॉजी के बना के देंगे, ऐसा सीईओ टिम कुक कहना है एप्पल के बारे में। एसेंशियल क्या है विजन के बारे में, हमें क्रिएटिवली सोचना पड़ता है, इंटेलिजेंट एंटरप्रेन्योरशिप अपनाना पड़ता है, ये हमें इंथुजियाज्म जनरेट करे और क्लियरली इल्यूमिनेट करे डायरेक्शन को। ये चार चीज़ें essential element of strategic vision मानी जाती हैं। उसके बाद हमने मिशन डिस्कस किया था, what business we are in, और हम क्या करना चाहते हैं मिशन के तहत बताया जाता है। मिशन क्यों होना चाहिए उसके हमने सात रीजन बताए। यूनानिमिटी ऑफ पर्पस को बताता है, बेसिस और स्टैंडर्ड बताता है for allocating resources, basis for motivating है, setting the general tone for organisation climate है, फोकल पॉइंट बनाया करता है, फैसिलिटेट करता है translation of objective and goal into work structure, organisation का पर्पस ट्रांसलेट करता है, ठीक है, गोल्स में अचीवमेंट के लिए। उसके बाद हमने एच डी एफ सी का और एल आई सी का और एप्पल का मिशन देखा था, मिशन स्टेटमेंट। जो भी मिशन स्टेटमेंट बनाए वो प्रिसाइज होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, फीजिबल होना चाहिए, डिस्टिंक्टिव होना चाहिए, मोटिवेटिंग होना चाहिए। प्रिसाइज, क्लियर, फीजिबल, डिस्टिंक्टिव और मोटिवेटिंग।
और आपकी स्पेशल आइडेंटिटी से जुड़ा होना चाहिए और आपकी चीज़ों को सेटिस्फाई करने वाला होना चाहिए, यूनिक होना चाहिए। पीटर ड्रकर और थियोडोर लेविट के शब्दों में अगर हम बात करें तो हमारा मिशन स्टेटमेंट किन सवालों के जवाब दे कि हमारा अल्टीमेट पर्पस क्या है, हम क्या बनना चाहते हैं, किस प्रकार की ग्रोथ चाहते हैं, हम कौन से बिजनेस में हैं, हम एक्यूरेटली क्या अचीव करना चाहते हैं, हमारा पर्पस किन तरीके के कस्टमर्स को सर्व करना है, एंड सो ऑन। कॉर्पोरेट जो मिशन होता है वो आपकी ग्रोथ एम्बिशन को बताता है कि फर्म आने वाले समय में क्या अचीव करना चाहती है फ्यूचर में। पीटर ड्रकर के शब्दों में what business we are in, ये जो है मिशन स्टेटमेंट की डेफिनेशन को बताया करता है। उसके बाद हमने गोल्स और ऑब्जेक्टिव की बात की थी। ऑब्जेक्टिव क्लोज एंडेड एट्रीब्यूट है, गोल्स ओपन एंडेड एट्रीब्यूट है। ऑब्जेक्टिव जो है विद इन टाइम फ्रेम अचीव किए जाते हैं, इनके लिए हम लोग टारगेट टाइम बाउंड सेट कर दिया करते हैं। ऑब्जेक्टिव में दस कैरेक्टरिस्टिक होती है, कौन सी? ये डिफाइन करते हैं ऑर्गेनाइजेशन का रिलेशनशिप विद एनवायरनमेंट, ये फैसिलिटेट करते हैं achievement of mission and purpose, ये प्रोवाइड करते हैं basis for strategic decision making, provide करते हैं standard for performance appraisal, concrete और स्पेसिफिक होते हैं, टाइम फ्रेम से बंधे होते हैं, मेजरेबल और कंट्रोलेबल होते हैं, चैलेंजिंग होते हैं, कोरिलेट करते हैं एक दूसरे को और विद इन कंस्ट्रेंट काम करने में सक्षम होते हैं। उसके बाद हमने बताया था मिशन स्टेटमेंट शॉर्ट टर्म होते हैं छः महीने से एक साल तक, और लॉन्ग रेंज होते हैं दो या तीन साल से लेकर पाँच साल तक। सात अलग अलग एरियाज में होते हैं ये, है ना, लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म हो, सात अलग अलग एरियाज में होते हैं। Profitability, productivity, public responsibility, P three, उसके बाद E square, employee development, employee relation, उसके बाद सी टी, कॉम्पिटिटिव पोजीशन और टेक्निकल लीडरशिप। उसके बाद हमने वैल्यू सिस्टम की बात की थी, पांच कॉमन एलिमेंट है वैल्यू सिस्टम के, इंटीग्रिटी, अखंडता, ट्रस्ट, विश्वास, अकाउंटेबिलिटी, जिम्मेदारी, ह्यूमिलिटी, विनम्रता, इनोवेशन, नया कुछ करने की क्षमता और डाइवर्सिटी, अलग अलग क्षेत्रों में काम करने की एजिलिटी। उसके बाद हमने बात की थी कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में कैसे ऑर्गेनाइजेशन ने अपने आप को परिवर्तित करते हुए अपने वैल्यू सिस्टम के आधार पर मार्केट में नए प्रोडक्ट एंड सर्विसेज देने की कोशिश की। तो वैल्यू सिस्टम में हमने देखा इंटेंट से शुरुआत होती है, पहले विजन बनता है, मिशन बनता है, गोल्स और ऑब्जेक्टिव बना करता है। यहाँ एच डी एफ सी का हमने पढ़ा था, पांच अलग अलग इसकी कैरेक्टरिस्टिक थी, excellence in operation, customer focus, product leadership, people and sustainability. Intent और वैल्यू के बीच में बात की थी तो हमने कहा था वैल्यू इज मोर और wider than the intent. Intent से बड़ा कौन है? आपका वैल्यू सिस्टम। उसके बाद हमने तीन प्रकार के स्ट्रेटेजिक लेवल्स की बात की थी। जनरली मैनेजमेंट तीन प्रकार के लेवल पर काम करता है। टॉप लेवल जिसे कॉर्पोरेट लेवल कहा जाता है, इस पे सीईओ या चेयरमैन बैठा करते हैं। इनका काम होता है कंपनी के लिए लॉन्ग टर्म विजन बनाना, उसके विजन एंड मिशन बनाना। फिर होता है मिड लेवल जिसको हम कहते हैं बिजनेस लेवल, यहाँ पे हमारा जनरल मैनेजर बैठता है, इसका काम होता है कंपनी के गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव को सेट करना। उसके बाद होता है फंक्शनल लेवल जिसको लो लेवल कहते हैं, जैसे manager of HR, manager of R and D, manager of project system, manager of inventory. इसका काम होता है वर्कर से काम करा के रिजल्ट को अचीव करना। पहले दो लेवल पे जनरल मैनेजर होते हैं, लेकिन रोल उनके अलग अलग हुआ करते हैं, डिफर करते हैं रोल में।
तो तीन लेवल का डायग्राम भी हमने देखा था। टॉप लेवल पे हेड ऑफिस होता है, जहाँ पे कॉर्पोरेट लेवल पे हम सीईओ, अदर सीनियर एग्जीक्यूटिव और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को बैठा देखते हैं। मिडिल लेवल बिजनेस लेवल होता है, यहाँ डिविजनल मैनेजर या जनरल मैनेजर बैठते हैं। और लो लेवल हमारा फंक्शनल होता है, जहाँ पे फंक्शनल मैनेजर बैठा करते हैं, finance, HR and so on. फिर हमने इन तीन लेवल को डिटेल में डिस्कस किया था। कॉर्पोरेट टॉप लेवल जो कि कंपनी के सीईओ और ग्रुप चेयरमैन द्वारा चलाया जाता है, ये कंपनी की overall strategy different product and services को लेके बनाया करते हैं। हमने एग्जांपल दिया था मुकेश अंबानी जी का, और रिलायंस की पूरे ग्रुप कंपनीज के लिए मिल के बनाएंगे corporate level strategy. Group chairman है अगर Ratan Tata, Tata group of companies के, तो वो मिल के बनाएंगे सारे के सारे बिजनेस प्रोडक्टों को लेके common strategy, corporate level strategy. उसके तहत इंडिविजुअल बिजनेस के लिए बनेगी हमारी बिजनेस लेवल स्ट्रेटेजी, जैसे टाटा मोटर के लिए अलग बिजनेस स्ट्रेटेजी होगी, तनिष्क ज्वेलरी के लिए अलग होगी और टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल्स के लिए अलग होगी। उसके तहत हमारे पास फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजी होंगी जो इंडिविजुअल डिपार्टमेंट की होंगी, जैसे manager of sales, manager of purchase, manager of accounting, manager of HR, manager of research and development, वो अलग अलग काम करेंगे। तो ये था हमारा चैप्टर नंबर वन।